बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पढ़ने जा रहे हैं Bernoulli's इक्वेशन, जो चैप्टर नंबर 6 Fluid dynamics का मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। Fluid dynamics को स्टडी करने के लिए ये आपका फंडामेंटल थ्योरम है जिसको आपने पढ़ना है, Bernoulli's इक्वेशन। Bernoulli's इक्वेशन है क्या? Bernoulli's इक्वेशन बेसिकली आपको तीन चीज़ों के दरमियान रिलेशन बता रही है, प्रेशर के दरमियान, स्पीड और हाइट, इन तीनों के दरमियान रिलेशन बता रही है। मैंने ये डेफिनेशन आपके सामने लिखी है, इसमें देखें मेन बेसिकली थ्री टर्म्स हैं, वो कौन-कौन सी हैं कि सम ऑफ प्रेशर, प्रेशर का kinetic energy per unit volume and potential energy per unit volume, ये थ्री टर्म्स हैं। आगे जो कंडीशन लिखी हुई हैं वो incompressible, non viscous and steady, ये तीनों कंडीशन तो आपने आइडियल फ्लूइड के केस में ये पढ़ी हैं। आइडियल फ्लूइड की ये तीनों कंडीशंस होती हैं, प्रॉपर्टीज़ हैं कि आइडियल फ्लूइड अगर आइडियल है तो उसमें ये तीनों कंडीशंस तो प्रेजेंट होंगी कि वो इनकम्प्रेसिबल भी होगा, नॉन विस्कस भी होगा और स्टडी भी होगा। तो उसने कहा sum of pressure, kinetic energy per unit volume and potential energy per unit volume is equal to constant होगा। तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, general P plus half rho V square plus rho G H equal to, ये हमेशा रहेगा आपका कांस्टेंट, ये चेंज नहीं होगा, ये चेंज नहीं होगा। अब हम पढ़ने जा रहे हैं, अब आगे बढ़ते हैं, ये इस इक्वेशन के ऊपर दोबारा हम आएंगे, वो कैसे हम ये इक्वेशन को लिख सकते हैं, ये लास्ट पे आपको बताया जाएगा। अ, चलें अभी आपको ये इसके बारे में थोड़ी सी गाइडलाइन देता हूँ। ये तो प्रेशर है, ये आगे आपका ये लिखा हुआ है kinetic energy per unit volume. आपको पता है काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला होता है हाफ एम वी स्क्वायर। तो जब बात लिखी जाए kinetic energy per unit volume, तो यानी काइनेटिक एनर्जी को वॉल्यूम पे डिवाइड कर दें, दोनों साइड को मैंने वॉल्यूम पे डिवाइड कर दिया, तो ये देखिए मैस ओवर वॉल्यूम, ये क्या बन जाएगा आपका डेंसिटी, तो ये इधर आ जाएगा हाफ रो वी स्क्वायर। तो ये लिखा गया kinetic energy per unit volume, basically वो किसके इक्वल आ गया, हाफ वी स्क्वायर। तो ये देखें आ गया। इसी तरह पोटेंशियल एनर्जी क्या है, पोटेंशियल एनर्जी होती है एम जी एच। तो जब लिखा जाता है potential energy per unit volume, तो यानी वॉल्यूम से दोनों साइड पे डिवाइड कर दें, M G H divided by V, तो ये एम ओवर we ये क्या बन जाएगा आपका रो जी एच। तो ये देखें रो जी एच, इसीलिए डेफिनेशन लिखी गई है sum of pressure, kinetic energy per unit volume, potential energy per unit volume for an incompressible, non-viscous and steady fluid is always remains constant at h at each point along the streamline. तो ये थी आपकी डेफिनेशन। अब चलते हैं डायग्राम के ऊपर।
तो ये देखें, डायग्राम आपके सामने बनाने जा रहा हूँ। ये फॉर एग्जांपल आपकी ये सरफेस ऑफ अर्थ है। सरफेस ऑफ अर्थ से आपका एक नॉन यूनिफॉर्म पाइप है। ये हाइट अपर एंड है जिसकी हाइट एच वन है। ये आपका लोअर एंड है पाइप का, इसकी हाइट एच टू है। इधर जो प्रेशर लग रहा है वो इनवर्ड है, वो पी वन लग रहा है। इधर जो एरिया है वो ए वन है। इधर जो फ्लूइड की वेलोसिटी है वो वी वन है। यहाँ जो फ्लूइड मूव कर रहा है अंदर, उसने कितना डिस्टेंस कवर किया हुआ है, ये आपका डेल एक्स वन हो जाएगा। ये ऐसे। अब ये देखें, वही फ्लूइड इधर जो है वो स्पेस लेगा क्योंकि area of cross section different है। इधर ए टू है, इधर जो प्रेशर लगेगा वो इनवर्ड लगेगा, पी टू प्रेशर इनवर्ड ऐसे। इधर जो फ्लूइड का डिस्टेंस कवर कर, डिस्टेंस में जितना होगा वो डेल एक्स टू होगा। इधर वेलोसिटी ऑफ द फ्लूइड वो बाहर ही की, बाहर की तरफ होगी, वो वी टू होगी, हाइट एच टू है। तो ये सारी चीज़ें इधर लिख दी गई। ये अपर एंड है, ये लोअर एंड है। अब अगर बात की जाए, अब हम बात करते हैं डेरिवेशन की, तो अपर एंड और लोअर एंड उन दोनों के हम एक जैसी ही हैं, बस आपको वो कहाँ से स्टार्ट करनी है ये पता होना चाहिए कि इधर जो आप वर्क डन करेंगे अपर एंड के ऊपर उसको आपने पॉजिटिव लेना है। वो क्यों? डब्ल्यू वन, वो इधर जो वर्क डन होगा ये आपका डब्ल्यू वन होगा और इधर जो वर्क डन होगा वो आपका डब्ल्यू टू होगा। ये आपका वर्क डन पॉजिटिव होगा, ये नेगेटिव होगा। वो क्यों? क्योंकि इधर फ्लूइड की डायरेक्शन और प्रेशर की डायरेक्शन एक ही है, इसीलिए यहाँ जो वर्क होगा वो पॉजिटिव होगा। यहाँ प्रेशर की और फ्लूइड की मूवमेंट वो अपोजिट है, इसीलिए इसको हम नेगेटिव लेंगे। इधर हम लगाते हैं वर्क, अभी जनरल फार्मूला लिखते हैं पहले, एफ डॉट डी होता है वर्क। तो फोर्स जो वो इधर कौन कितनी लगेगी, तो वो आपने प्रेशर का formula P is equal to F over A, तो यहाँ से एफ क्या आ जाएगा आपका, वो पी ए आ जाएगा। एक तो ये आपके पास आ गया पी ए। दूसरी चीज़ जो आपको इधर पता होनी चाहिए वो आपका वेलोसिटी, वेलोसिटी किसकी इक्वल होती है, डिस्प्लेसमेंट ओवर टाइम।
डिस्प्लेसमेंट जहाँ डेल एक्स वन या डेल एक्स टू है, तो अगर आपने वी वन वेलोसिटी निकालनी है तो ये आपका हो जाएगा del x one over del T, और ये डेल एक्स वन किसकी इक्वल आ जाएगा, V, V one into del T. अगर डेल एक्स टू निकालना है तो ये आपका वी टू डेल टी आ जाएगा। टी के साथ मैंने वन वन क्यों नहीं लिखा, क्योंकि आपका सेम टाइम, जितने टाइम में आपका फ्लूइड इधर से एंटर होगा उतने ही टाइम में आपका फ्लूइड यहाँ से लीव भी कर जाएगा। तो यहाँ ये ऐसे आ गया। अब ये आगे चलते हैं, मैं अगर इसका जर्नल लिखूँ तो W is equal to F की जगह मैं पी ए लिख लूँगा और डी की जगह आपका डिस्प्लेसमेंट आ जाएगा। अगर मैं इधर बात करूँ डब्ल्यू वन की तो इधर आ जाएगा P one A one del X one. तो नेक्स्ट स्टेप में मैं डब्ल्यू वन की जगह P one A one del X one को रिप्लेस कर सकता हूँ वी वन डेल टी से। तो ये डब्ल्यू वन का एक्सप्रेशन आपके सामने ये आ गया। अगर इसी तरह आपने डब्ल्यू टू का भी लिखना हो तो वो भी यही होगा। ये देखें W two is equal to ये, लेकिन ये वर्क डन माइनस में है, जैसे मैंने आपको बताया प्रेशर जो है वो फ्लूइड के अगेंस्ट है, तो इसीलिए ये माइनस में आएगा। ये आ जाएगा माइनस सारी टर्म्स टू की फॉर्म में, P two A two V two del T ऐसे। ये आ गया एक्सप्रेशन। अब आपने निकालना है टोटल वर्क डन, तो टोटल वर्क डन किसके इक्वल हो जाएगा, वो W one plus W two के इक्वल होगा। तो चलें आगे चलते हैं। टोटल वर्क डन जो है वो W one plus W two के इक्वल होगा, और यहाँ आपका डब्ल्यू वन जो आया था वर्क डन वो आया था आपका P one A one V one del T, और जो डब्ल्यू टू आया वो आपका P two A two V two del T ये आया। ये मैंने लिख लिया इधर। अब ये देखें आपका यहाँ यूज़ होगी Bernoulli's equation of continuity.
इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी क्या कहती है? इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी आपने पढ़ी थी A one V one equal to A two V two is equal to constant and this constant is known as flow rate. और वो फ्लो रेट आपका वॉल्यूम ओवर टाइम की इक्वल भी होते हैं। एक डेफिनेशन आपने पढ़ी थी product of A and V is equal to a constant, और दूसरी डेफिनेशन आपने पढ़ी थी the rate of the for an ideal fluid volume per second is equal to a constant, this constant is known as flow rate. तो ये वही है। अगर आप इधर देखें, ये टाइम जो इधर डिवाइड हो रहा है, अगर इधर जाकर मल्टीप्लाई हो तो दोनों के साथ भी मल्टीप्लाई होगा। ये आ जाएगा A one V one del T और इधर A two V two del T, ये किसके इक्वल है? ये वॉल्यूम के इक्वल आ जाएगा। तो यानी आप A one V one del T की जगह भी वॉल्यूम रख सकती हैं और रख सकते हैं और A two V two del T की जगह भी वॉल्यूम रखा जा सकता है। तो ये देखें ऊपर इक्वेशन देखें तो यहाँ आपका आ रहा है A one V one del T और इधर आ रहा है A two V two del T. तो इन दोनों की जगह मैं अब वॉल्यूम पुट कर दूंगा इधर। तो ये देखें ये आ जाएगा work done is equal to P one volume minus P two volume, जिसको मैं कॉमन ले सकता हूँ, ये P one minus P two into volume, ये आ गया आपका, ये एक्सप्रेशन आ गया, ये वॉल्यूम का ये एक्सप्रेशन आ गया। अब वॉल्यूम का ये देखें डेंसिटी होती है मैस ओवर वॉल्यूम, तो यहाँ से फिर वॉल्यूम किसके इक्वल हो जाएगा, वॉल्यूम हो जाएगा mass over density, mass over density. तो ये मैं वॉल्यूम की जगह मैस ओवर डेंसिटी पुट कर सकता हूँ। तो ये नेक्स्ट स्टेप में ये देखें work is equal to P one minus P two into M over rho इधर पुट किया जा सकता है, ये आ गया। तो ये एक वर्क की इक्वेशन आपके पास ये आ गई, इसको वन कह देते हैं। अब आगे ये वर्क आपका बेसिकली एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा। आपने बारहा पढ़ा work is the form of energy. तो अब आपका ये वर्क कैसे एनर्जी में कन्वर्ट होगा, आपकी इस डायग्राम के ऊपर चलते हैं। यहाँ देखें, यहाँ जो आपकी एनर्जी होगी, अगर पोटेंशियल एनर्जी की बात की जाए तो वो आपकी एम जी एच वन होगी। अगर आपकी यहाँ बात की जाए पोटेंशियल एनर्जी की तो वो एम जी एच टू होगी हाइट एच टू के ऊपर। अगर काइनेटिक एनर्जी की बात की जाए तो half M V one square होगी और इधर अगर बात की जाए तो half M V two square होगी। तो अगर चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी की बात की जाए तो M G H two minus M G H one कहा जा सकता है। और अगर काइनेटिक एनर्जी की बात की जाए तो half M V two square minus half M V one square कहा जा सकता है। तो चलें ये लिखते हैं। Change in change in kinetic energy वो किसके इक्वल है? Half M V two square minus half M V one square. और अगर पोटेंशियल एनर्जी की बात की जाए, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी, ये जो आपका चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी आएगा वो लोअर एंड मीन्स पे जो एनर्जी है आपकी potential energy M G H two minus M G H one जो आपकी अपर एंड के ऊपर है, तो ये आ गई। तो आपकी टोटल एनर्जी किसकी इक्वल होगी? टोटल एनर्जी आपकी, इसको लिखा जा सकता है change in kinetic energy plus change in potential energy के इक्वल होगी। काइनेटिक एनर्जी क्या है आपकी? Half M V two square minus half M V one square. Potential energy क्या है? M G H two minus M G minus M G H one, ये आ गया। तो अब मैं इधर law of conservation of energy लगाऊंगा। Law of conservation of energy क्या कहता है? वो कहता है कि वर्क डन वो किसके इक्वल होता है? चेंज इन काइनेटिक एनर्जी और चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी। इसको आप सिंपल शॉर्ट फॉर्म में चेंज इन काइनेटिक एनर्जी को ऐसे लिख सकते हैं और चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी को ऐसे लिखा जा सकता है। तो वर्क आपकी इस इक्वेशन को आप कह सकते हैं, ये इक्वेशन टू है आपकी। वन और टू को कंबाइन करें अगर आप, तो वर्क का जो फॉर्मूला है वो आया आपका P one minus P two into M over rho, ये पुट किया और आगे आपकी काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी उसका एक्सप्रेशन लिखते हैं, half M V two square minus half M V one square M G H two minus M G H one. तो इस पूरे एक्सप्रेशन में देखें आपका लेफ्ट साइड से एम कॉमन आ रहा है तो अंदर रह जाएगा हाफ V two square minus half M, M बार बार लिख दिया जाता है, V one square plus G H two minus G H one. तो इधर देखें P one minus P two into M over rho, तो एम आपने यहाँ से कॉमन लिया, ये एम अब दूसरी साइड से कैंसिल आउट हो जाएगा, रो जो डिवाइड हो रहा है ये इस साइड पर आकर मल्टीप्लाई होगा, P one minus P two, ये रो डिवाइड हो रहा है जो इधर आकर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आ गया आपका rho V two square minus half rho V one square plus rho G H two minus rho G H one, ये आ गया। अब आपने पी वन वाली टर्म्स एक साइड पे कर लें, पी टू वाली साइड एक साइड पे कर लें, तो ये देखें आपका ये जो वैल्यू है ये वन में है, ये वैल्यू ये वन में है, इन दोनों को दूसरी साइड पे ले आए, और ये पी टू वाली टर्म है इसको इस साइड पे ले आए, तो ये बन जाएगा पी वन, ये इस साइड पे आके positive half rho V one square, ये भी इस साइड पे आके positive rho G H one, और वो उस साइड पे चले जाएगा तो पी टू, ये पहले पॉजिटिव है, half rho V two square plus rho G H two, ये आ गया आपका रो जी एच टू। ये आपके सामने जो एक्सप्रेशन अब आया है, निकला है, ये आपका Bernoulli's इक्वेशन का एक्सप्रेशन है। आपकी जो लेफ्ट हैंड साइड है वो राइट हैंड साइड के इक्वल है। इसी इक्वेशन को, एक्सप्रेशन को देख के इसको जनरलाइज ऐसे लिखा जा सकता है, pressure plus change in kinetic energy, kinetic energy plus unit volume per unit volume plus potential energy per unit volume is always equal to a constant. ये हमेशा कांस्टेंट की इक्वल रहेगी। तो ये एक्सप्रेशन भी लिखा जा सकता है जो आपकी डेफिनेशन में लिखा हुआ था, the sum of the pressure, kinetic energy per unit volume, potential energy per unit volume for an incompressible non-viscous fluid, fluid flowing in steady state is constant at each point along the streamline. तो ऐसे आपने डेरिवेशन की, टोटल यहाँ से लेकर आपने स्टार्ट की। सबसे पहले हमने डेफिनेशन लिखी, डेफिनेशन के बाद जनरलाइज एक्सप्रेशन लिखा, उसके बाद आपने कहा फार्मूला, आपने ये लिखा कैसे एक्सप्रेशन उसको बताया।
ये था आपका टॉपिक जिसमें आपने सबसे पहले स्टार्ट लिया डेफिनेशन से। डेफिनेशन तो बाद में आती है, सबसे पहले आपने डायग्राम बनाई। डायग्राम में आपने बताया कि इधर जो वर्क डन होगा वो डब्ल्यू वन है, इस साइड पे जो लोअर एंड के ऊपर जो वर्क डन होगा वो डब्ल्यू टू है। डब्ल्यू वन पॉजिटिव है, डब्ल्यू टू नेगेटिव है। फिर आपने total work done find out किया जिसको आपने W is equal to W one plus W two की फॉर्म में लिखा। लेकिन ये वर्क आता कैसे है वो आपने इस तरह निकाला, वर्क का फार्मूला लगाया, वहाँ प्रेशर का फार्मूला लगाते हुए एफ़ की वैल्यू बनाकर वो इधर पुट की। डिस्प्लेसमेंट जो इधर होता है वो डेल एक्स वन है, इधर जो वर्क डिस्प्लेसमेंट का वर्क होगा वो डेल एक्स टू है। तो वो वैल्यूज़ पुट करके मैंने वर्क के एक्सप्रेशंस निकाल लिए। इसको फिर टोटल वर्क के फार्मूले में मैंने पुट किया इधर सबसे ऊपर, तो W is equal to W one W two. यहाँ फिर मैंने इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी यूज़ करते हुए ये A one V one del T को वॉल्यूम कह दिया और आगे डेंसिटी का फार्मूला लगा के वहाँ से वैल्यू वॉल्यूम की वैल्यू निकाली और वो मैंने इधर पुट कर दी है। ये बेसिकली ये वॉल्यूम की वैल्यू को मैंने यहाँ पुट किया इधर, तो आपका ये एक्सप्रेशन आ गया इक्वेशन वन। फिर आपने चेंज इन काइनेटिक एनर्जी निकाला, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी निकाला। ये चेंज इन काइनेटिक एनर्जी आपने कैसे लिखी कि आपकी लोअर एंड के ऊपर काइनेटिक एनर्जी क्या है वो लिखी, माइनस आपकी अपर एंड के ऊपर काइनेटिक एनर्जी क्या है वो लिखी। इसी तरह चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी कैसे लिखा, आपकी लोअर एंड के ऊपर पोटेंशियल एनर्जी कितनी है हाइट एच टू के ऊपर, वो एम जी एच टू है, माइनस आपकी अपर एंड के ऊपर पोटेंशियल एनर्जी कितनी है वो हाइट एच वन के ऊपर, वो एम जी एच वन है। तो इस तरह आपने फिर आगे law of conservation of energy निकाल।